हेलो फ्रेंड्स, ओवरलेट्स में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो आज आप लोग देख सकते हैं एक कॉम मतलब अलग ही फॉल्ट, जिसको आप देख सकते हैं जी पिक्चर ट्यूब जो है इसमें मैं इसका आकार का पिक्चर ट्यूब है, इसका सेट नहीं है, ये चाइना पीसीबी है। ओके, मैं ये जो यानी पिक्चर ट्यूब है इसमें लगाया। तो गाइड्स इसका प्रॉब्लम आप देख सकते हैं, दोनों साइड से पिक्चर छोटा हो चुके हैं और देखिए पिक्चर नहीं है, यानी ब्लू स्क्रीन नहीं है, वाइट स्क्रीन है। ओके, इसमें आपको पिक्चर देखने को नहीं मिल रहा है और ना लिखा वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है, जस्ट वाइट डिस्प्ले हो चुके हैं और दोनों साइड लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड से छोटा हो चुके हैं। तो गाइड्स आखिर ऐसा प्रॉब्लम कहाँ से आते हैं और कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं, तो चलिए पूरा वीडियो देखिए पूरी जानकारी के लिए। तो बने रहिए वीडियो, वीडियो के साथ, आपको दिखा रहा हूँ आप कैसे इसको रिपेयर कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो कुछ होगा आपके सामने होगा, ओरिजिनल होगा, कोई भी फेक नहीं है। चलिए दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे आप इसको रिपेयर कर सकते हैं और आपको कहाँ कहाँ इसका प्रॉब्लम है, यानी कितना वोल्टेज कहाँ मिलना चाहिए, कहाँ पे कितना वोल्टेज के लिए ये जो प्रॉब्लम होते हैं, ये प्रॉब्लम आपको बहुत ही आसानी से मैं दिखाऊंगा कि घर बैठे ही आप बहुत आसानी से काम कर सीख सकते हैं। तो चलिए दिखा रहा हूँ फर्स्ट टाइम। तो फर्स्ट टाइम मैं पिक्चर ट्यूब को घुमा लिया इधर से, अब आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो जो फर्स्ट टाइम जो पहला काम है वो जो करना है आपको कि पिक्चर ट्यूब नहीं सॉरी जो बोर्ड है, ये जो बोर्ड है ये चाइना बोर्ड बोल के नहीं, कभी-कभी आपको ब्रांडेड सेट में भी ऐसा प्रॉब्लम मिलेगा, लेकिन रूल्स एक ही है, टेक्निक एक ही है चेक करने का। ओके, तो आप ऐसे ही चेक कीजिएगा मैं जैसे आपको दिखा रहा हूँ। तो इस, इसको चेक करने के लिए पीसीबी को आपको यानी बोर्ड को, टीवी का जो बोर्ड है इसको आपको बैक साइड पे जाना पड़ेगा इसका। तो इसको मैं बैक साइड में जा रहा हूँ इसका, आप देख सकते हैं चाइना पीसीबी है, जो मार्केटिंग लोकल मार्केट में मिलता है जो पीसीबी वही पीसीबी है, ब्रांडेड कोई सेट नहीं है। तो गाइड्स फर्स्ट टाइम क्या करना पड़ेगा आपको, फर्स्ट टाइम जो करना है वो है 110 वोल्ट यानी 110 सप्लाई वोल्टेज आपको मस्ट चेक करना पड़ेगा, क्योंकि 110 सप्लाई कम होने से भी ऐसे प्रॉब्लम आते हैं। कभी-कभी देखा गया है कि 110 सप्लाई वोल्टेज कम होने के कारण ऐसे प्रॉब्लम आते हैं। तो आपको जो सेकेंडरी सेक्शन में यानी रेगुलेट वोल्टेज, ड्राइवर वोल्टेज और 110 सप्लाई यानी एसटी सप्लाई में 110 वोल्टेज जाते हैं, वो सब वोल्टेज आपको चेक करना है स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए मैं जैसे चेक कर रहा हूँ, बस आपको ऐसे ही चेक कर लेना है। बहुत ध्यान से देखिए गाइड्स, बहुत अच्छा से मैं समझ रहा हूँ आपको वीडियो के थ्रू, तो बहुत आसानी से आप सीख जाएंगे अगर आप ध्यान से सीखेंगे, ध्यान से काम देखेंगे तो। तो देखिए यहाँ पे 110 सप्लाई वोल्टेज कितना था, वो वोल्टेज हमारा सही है। ओके, और जे-, जो भी जितना वोल्टेज जहाँ पे रहना चाहिए 16 वोल्ट 12 वोल्ट सब सही है।
आप देखते हैं 180 वोल्टेज जो आपको मस्ट चेक करना है, क्योंकि ये वीडियो आउटपुट वोल्टेज है, यानी एस टी बन रहा है कि नहीं यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए वन टेन सब वन एट्टी यानी 180 वोल्ट के जगह पे एक सौ बासठ तक वोल्टेज है, चलेगा, इतना रहना सही है, कोई बात नहीं है। अब आपको जाना है कहाँ पे, सीधे कुछ नहीं करना है, जस्ट आपको चला जाना है कलर, यानी कलर से भी, कलर का प्रॉब्लम भी, प्रॉब्लम से भी ऐसा होता है। तो आपको जाना है कलर का प्रॉब्लम, यानी कलर चेक करने के लिए, कलर का जो वोल्टेज है तीनों कैथोड, उसको आपको चेक करना है। तो इसको कैसे आप चेक करेंगे, यहाँ पे तीनों रेजिस्टेंस यानी 180 वोल्टेज देखिए यहाँ पे इनपुट होता है, जो एक सौ बासठ वोल्ट आपको बोर्ड में मिला वही वोल्ट यहाँ पे आते हैं। और देखिए यहाँ पे आके जो रेजिस्टेंस से ड्रॉप होता है, यानी जो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस यहाँ पे दिया गया है, इस रेजिस्टेंस के थ्रू हमारा जो आगे ट्रांजिस्टर है उसमें जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, तीनों रेजिस्टेंस पे, तीनों रेजिस्टेंस पे वोल्टेज हमारा कम है, यानी चौंसठ वोल्ट तक आ रहे हैं, और इधर हमारा वोल्टेज एक सौ बासठ तक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कम वोल्टेज हो चुके हैं। तो देखिए आप पिक्चर ट्यूब के कैथोड में डायरेक्ट में मेजर कर रहा हूँ वोल्टेज, वहाँ पे भी देखिए सेम वोल्टेज है, साठ वोल्टेज तक दिख रहा है, ठीक है। तो आप प्रॉब्लम देख सकते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम, वो जो प्रॉब्लम आ रहा है दोनों साइड पे छोटा हो चुके हैं और मिडिल पे पिक्चर है, पिक्चर है यानी ब्लू स्क्रीन नहीं है, वाइट स्क्रीन। तो आप दिखा रहा हूँ आपको ये जो मेन प्रोसेसर से वोल्टेज आ रहे हैं कलर का, तीनों कलर का और एट वोल्ट, तो एट वोल्ट सही है। और जो कलर का वोल्टेज है तीनों कलर रेड ग्रीन ब्लू, वो सब वोल्टेज देखिए बहुत ज़्यादा है, यानी फोर तक वोल्टेज है, क्योंकि यहाँ पे वन से डेढ़ तक वोल्ट होना चाहिए, लेकिन फोर वोल्ट तक थ्री पॉइंट नाइन वोल्ट तक तीनों पिन में है। क्योंकि गाइड्स यहाँ पे इतना वोल्टेज नहीं आएगा, आप बहुत ध्यान से मेरे बात को समझिए, यहाँ पे इतना वोल्टेज नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, बेस को, बेस बोर्ड को पिक्चर ट्यूब से अलग कर देना है, क्योंकि कभी-कभी पिक्चर ट्यूब के अंदर कैथोड शॉर्ट होता है, उससे भी ऐसा प्रॉब्लम आते हैं, तो उसको निकाल के आपको चेक करना पड़ेगा। तो उसको निकाल लीजिए और लाइन दीजिए सेट पे, और आपको चेक करना है 180 वोल्टेज हमारा जो कैथोड पे है वहाँ पे कितना वोल्टेज जा रहा है। तो देखिए गाइड सेम वोल्टेज है खोल के भी और ना खोल के भी, यानी पहले भी सेम वोल्टेज आ रहा था, अभी भी सेम वही वोल्टेज है, कोई भी चेंजेस नहीं है, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा खोल के। तो देख लीजिए सेम वोल्टेज, कोई भी चेंजेस नहीं है। तो क्या करूँगा मैं, फिर से इसको लगा दूंगा, यानी हमारा जो पिक्चर ट्यूब है वो सही है और हमारा जो प्रॉब्लम है वो हमारे पीसीबी में है। तो चलिए आपको कोई बात नहीं, मैं दिखा रहा हूँ कि आप कैसे इसको रिपेयर करेंगे और कहाँ-कहाँ आपको जाना पड़ेगा।
तो गाइड्स चलिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, थोड़ा सा कैमरा को नज़दीक लाता हूँ और आपको आ, कोशिश कर रहा हूँ कि आपको अच्छे से, बहुत अच्छे से आपको दिखाई दे और आप बहुत अच्छा से समझे जो मैं कर रहा हूँ। ओके गाइड्स, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए जो हमारा मेन प्रोसेसर है, यहाँ पे मेन प्रोसेसर यानी मेन आईसी, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ से हमारा जो तीन voltage red green blue signal यहाँ से हमारा आउट होता है आईसी से। तो उससे पहले यहाँ पे देखिए मेमोरी पे कितना वोल्टेज है, मेमोरी पे five voltage supply voltage SCL और S D L S D A voltage हमारा रहना चाहिए। तो यहाँ पे कोई भी वोल्टेज नहीं है, सब वोल्टेज हमारा नील है, यानी सप्लाई वोल्ट भी नहीं है। देखिए मेमोरी सप्लाई वोल्टेज भी हमारा जीरो हो चुके हैं और S C L S D A voltage भी हमारा ख़त्म, यानी कोई भी वोल्टेज नहीं है। आप समझ सकते हैं कि प्रॉब्लम हमारा कहाँ से कितना दूर तक प्रॉब्लम जा रहे हैं। आपके दिमाग यानी ख़राब करने का प्रॉब्लम है, लेकिन कोई बात नहीं है, आप बहुत अच्छे से देखिए। आपको जस्ट वन चीज़ वन पार्ट्स बदल के आपको दिखा दूंगा कि कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होता है, क्योंकि प्रॉब्लम ऑन मतलब बहुत है, लेकिन इसका जो पार्ट्स लगेगा ऑन ही पार्ट्स लगेगा, उसके बाद ही सब प्रॉब्लम जो है सब सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कलर का वोल्टेज, यानी तीनों जो कलर आउट होता है आईसी से जो हमारा बेस बोर्ड में जाते हैं, वहाँ पे देखिए चार वोल्टेज थ्री पॉइंट नाइन वोल्टेज तक लगभग आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पे इतना वोल्टेज नहीं आना चाहिए। यहाँ पे जो कलर का आईसी का जो कलर का जो पिन है आप देख सकते हैं, यहाँ से जो वोल्टेज निकल रहा है और एट वोल्ट तो हमारा परफेक्ट है, लेकिन जो वोल्टेज कलर का तीनों कलर का वो वोल्टेज हमारा ज़्यादा हो चुके हैं, तो इतना वोल्टेज तक नहीं आएगा। अब आपको क्या करना है, सीधे कुछ नहीं करना है, जस्ट इसका मेन आईसी को एक बार बदल के आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो है मेन आईसी इसको बेस में ही बैठा है, तो काम मेरा आसान हो गया, इसको खोलना नहीं पड़ा। जस्ट मैं इसको उठा के एक नया आईसी इसमें डाल दूंगा और देखूंगा कि हमारा प्रॉब्लम क्या होता है। आशा करता हूं कि गाइड्स ये जो प्रॉब्लम है ये मेन आईसी से हो रहा है और हम मेन आईसी चेंज करके इसको ठीक कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होता है, हम जो मेन आईसी है इसको चेंज करेंगे। और एक बात गाइड्स आप लोगों को बोल देते हैं कि ज़्यादातर लगभग क्या होते हैं चाइना सर्किट में आईसी कॉमन जो आईसी मिलते हैं, चाइना सर्किट में हर एक आईसी मैचिंग हो जाते हैं, चाहे नंबर अलग हो, लास्ट का नंबर अलग हो तो कुछ भी नहीं है, लेकिन जो आपका फर्स्ट जो सीरियल नंबर है वो आपको सही रहना चाहिए, यानी सेम रहना चाहिए।
तो देखिए यहाँ पे कितना है नंबर, डबल एट देखिए नंबर है, और लास्ट में देखिए seven D N five, okay. और यहाँ पे आपको देखिए कितना नंबर है, यहाँ पे भी डबल एट से नंबर है, ओके। तो और लास्ट में देखिए लास्ट का नंबर यहाँ पे अलग है और वहाँ पे अलग था, कोई बात नहीं है। ये जो आईसी है चाइना ही आईसी है, ये जो बोर्ड है इस बोर्ड में आसानी से मैचिंग हो जाएगा, क्योंकि इसी सब बोर्ड का ये जो आईसी है आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। तो मैं चलिए इसको लगा रहा हूँ। और एक बात गाइड्स कि आप आईसी लगाने के बाद तुरंत लाइन नहीं दीजिएगा, क्योंकि लाइन अगर आप तुरंत दीजिएगा सेट पे तो आपका सेट चालू नहीं होगा, क्योंकि आईसी जो है ना, आईसी आप अगर सेट में लगाएंगे तो यहाँ पे क्या होता है, सॉफ्टवेयर, इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर रहता है ये थोड़ा सा इंस्टॉलिंग यानी ये जो स्टोर करेगा ना, आपने नया आईसी बैठाया सेट पे तो इसका जो स्टोर करेगा तो थोड़ा सा इसका लेट होगा, यानी वन मिनट या फिर तीस सेकेंड तक लेट होगा। इसलिए आप आईसी को लगाने के बाद तुरंत लाइन नहीं दीजिएगा, क्योंकि तुरंत लाइन अगर दीजिएगा आप तो चालू नहीं होगा और आप समझेंगे कि हमारा जो आईसी है ख़राब है। तो थोड़ा सा रुक रुकना है आपको, लगभग वन मिनट रुक जाना है, उसके बाद आपको लाइन देना है। तो देख लो गाइड्स, अब मैं लाइन दे रहा हूँ सेट पे, और लाइन देने के बाद आपको क्या करना, अगर नहीं चालू होता है तो आपको स्टैंड बाई रिलीज करना पड़ेगा। यहाँ पे जो पैनल है पैनल को शॉर्ट करना पड़ेगा, मैं जैसे कर रहा हूँ। अगर आप शॉर्ट करेंगे तो आपका स्टैंड बाई रिलीज हो जाएगा, क्योंकि आपने न्यू आईसी लगाया ना तो हो सकता है कि चालू नहीं होगा। आप लाइन अगर इनपुट करेंगे तो, तो आपको स्टैंड बाई रिलीज करना पड़ेगा। यानी जो पैनल है, पैनल का बटन, बटन का जो यहाँ पे पिन दिया गया है, इसको दोनों को शॉर्ट करेंगे तो इसका सेट चालू हो जाएगा। और अभी आपको दिखा रहा हूँ, देखिए मेमोरी आईसी पे वोल्टेज कितना है, जो फर्स्ट टाइम नील वोल्टेज आ रहा था सप्लाई वोल्टेज, अभी देखिए कितना आ रहा है, फाइव वोल्ट। तो समझ सकते हैं आप कि हमारा प्रॉब्लम कहाँ से कहाँ तक जा रहा था और हमारा जो सामान यानी जो पार्ट्स है कितना पार्ट्स लगा। और यहाँ पे एस सी एल और एच डी ए वोल्टेज आप देख सकते हैं, दोनों वोल्टेज हमारा सही है। और अभी आपको कलर का वोल्टेज दिखा रहा हूँ कि आईसी से कलर का वोल्टेज कितना निकल रहा है। तो देखिए वन वोल्टेज तक निकला, निकल रहा है कलर का, ओके। तो पहले जो ज़्यादा आ रहा था यानी तीन वोल्ट तक ज़्यादा आ रहा था, अभी वो हमारा सही हो चुके हैं। तो चलिए अब आपको दिखा रहा हूँ कि टीवी के स्क्रीन पे कि इसका जो पिक्चर है यानी ब्लू स्क्रीन है वो कैसा आ रहा है, क्योंकि फास्ट, क्योंकि फास्ट टाइम क्या हो रहा था, हमारा जो कलर का यानी आईसी से जो कलर निकल रहा था, कलर का सिग्नल, वो सिग्नल बहुत ज़्यादा था, 3.9 तक यानी 4 तक वोल्टेज था। इसलिए क्या हो रहा था वहाँ पे बहुत छोटा स्क्रीन हो, छोटा स्क्रीन था और वाइट स्क्रीन हो गया था, तो इसके लिए ऐसा आ रहा था। और अभी देखिए कैथोड में कितना वोल्टेज है, कैथोड में भी वोल्टेज हमारा बढ़ चुके हैं जो फास्ट टाइम कम आ रहा था। तो आई होप कि गाइड्स आप समझ में आ चुके हैं आपको कि आपका जो प्रॉब्लम है इस सेट का कहाँ पे प्रॉब्लम यानी प्रॉब्लम था इसका। तो इसका जो प्रॉब्लम था, फॉल्ट था, वो जो मेन आईसी है, मेन आईसी पे प्रॉब्लम था इसका। तो आप बहुत आसानी से समझ चुके हैं, आप बहुत आसानी से काम कर सकेंगे अगर आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आते हैं तो। तो चलिए आपको दिखा रहा हूँ कि इसका जो पिक्चर है यानी पिक्चर कैसा आ रहा है। तो इसका जो बोर्ड है, मैं बोर्ड को यहाँ पे रख देता हूँ और रखने के बाद टीवी को थोड़ा सा आपको फ़ोन की तरफ लेके चलता हूँ। टीवी को थोड़ा सा घुमा लूँगा इधर ताकि आपको पिक्चर दिख जाए इसका। ये जो अकाई कंपनी का टीवी आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो मैं फर्स्ट टाइम ही बोला कि अलग पिक्चर ट्यूब है यहाँ पे और बोर्ड अलग है, जस्ट मैं चेक करने के लिए लगाया इस पर। तो देखिए गाइड्स, अभी जो है फुल स्क्रीन आ चुके हैं और हमारा ब्लू ब्लू बैक स्क्रीन भी आ चुके हैं जो पहले नहीं था। और यहाँ पे देखिए रिटेक्स लाइन आ रहा ना, तो ये थोड़ा सा एच टी हमारा ज़्यादा हाई हो चुके हैं। तो चलिए मैं एच टी को थोड़ा सा कम कर देता हूँ, ये ठीक हो जाएगा। तो देखिए मैं एच टी को थोड़ा सा घुमा के कम कर दिया और आप ही देख सकते हैं आप कोई भी दाग नहीं है। ओके, और अभी मैं पैनल को प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे सब कुछ चेंजेस हो रहा है और लिखा भी आ चुके हैं जो पहले लिखा नहीं आ रहा था। तो आशा करता हूँ कि यहाँ पे भी वीडियो भी आ जाएगा, क्योंकि गाइड्स पहले जो लिखा नहीं आ रहा था, जस्ट प्रॉब्लम यही था कि ब्लू स्क्रीन नहीं आ रहा था, बस आपको ये दिखा दिया मैं। और अभी देखिए लेफ्ट एंड राइट दोनों साइड छोटा वीडियो आ रहा था, वो भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो देखते रहिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।